नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ संतोष संतोषी। दिनांक 25 मई गुरु पुष्य अमृत योग और आज का दिव्य वैदिक वशीकरण अनुष्ठान, इन दोनों का सामूहिक सम्मिलन है आज गाजियाबाद कार्यालय में। आज और आपके पास अंतिम अवसर है जब आप इसका पूर्ण लाभ ले सकते हैं, वैदिक वशीकरण अनुष्ठान में भाग ले सकते हैं अपने लिए, अपने अपनों के लिए जो आपका अपना है। क्या करना होगा आपको, nine three five four six one nine two five zero पर तुरंत व्हाट्सएप कर दीजिए, आचार्य शिवम मिश्रा जी रिस्पॉन्ड करेंगे। मात्र इक्यावन सौ रुपये का शुल्क है जो आपके लिए बहुत सहज रहेगा, बहुत अनिवार्य है। अगर इसमें आप भाग लेते हैं तो आप अपने प्रियों के हृदय में एक सकारात्मक छाप छोड़ते हैं। तो विलंब बिल्कुल भी मत करिएगा। फर्स्ट कम फर्स्ट क्या होता है आगे सर, नहीं, पहले आओ पहले पाओ, जो भी होता हो। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सर्वप्रथम आज का पंचांग। ज्येष्ठ माह शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि है आज। चंद्रमा कर्क राशि में, नक्षत्र पुष्य रहेगा शाम पांच बजकर बावन मिनट तक। इसके बाद आश्लेषा योग रहेगा वृद्धि। तदनुसार दिनांक 25 मई दिन गुरुवार, गुरुवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक, एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक। और गुलिक काल का समय रहता है सुबह नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं, लेकिन गुलिक काल में आप नया और शुभ काम कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं मेष से लेकर मीन तक का पूरे दिन का हाल। आप सबका प्रिय भविष्यवाणी। मेष राशि, किए गए प्रयास सफल होंगे आज। शिक्षा में आई बाधाएं दूर हो रही हैं। व्यापार के लिए समय अनुकूल रहेगा। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ बड़ा करने की चाहत पूरी करेंगे। प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र के लोगों को आज मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा। पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कई तरह की मुश्किलें आ सकती हैं आज मेष राशि वालों को।
ओवर एक्सपेक्टेशंस आपके लिए भारी पड़ेगा, विवाह की चर्चा टाल दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज लीवर और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज मेष राशि वालों को गुरु पुष्य अमृत योग स्पेशल उपाय, हल्दी का तिलक अपने कंठ पर लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। वृषभ राशि, दिन बहुत अनुकूल है। पढ़ाई में आई बाधाएं दूर हो रही हैं। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ विशेष सफलता मिलेगी। व्यापार बेहतर रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से आप अपने आप को साध सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय थोड़ा सा दाएं बाएं हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप इन्वॉल्व हैं तो आपको मुश्किल होगा आज नौकरी में। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए समय बेहतर रहेगा। एक दूसरे को आज सपोर्ट करेंगे, बॉस के साथ, कलीग के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। मैरिड लाइफ, वृषभ राशि, थोड़ा बहुत नोक झोंक हो सकता है। पुरानी समस्याएं एकदम से सामने आएंगी। लव लाइफ बहुत बेहतर है, हर कदम पर शुभता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि वृषभ है? आज वृषभ राशि वालों को प्रयोग के तौर पर गुरु पुष्य अमृत योग स्पेशल उपाय, केले का फल किसी जरूरतमंद को दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अनुकूल चल रहा है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों को कई तरह की शुभता दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ की स्थिति को थोड़ा सा संवारने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और आंखों की समस्या हो सकती है। मिथुन राशि वालों को प्रयोग के तौर पर आज दाहिनी हथेली पर थोड़ा सा गुलाब जल लेकर हल्दी मिला लीजिए और शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। कर्क राशि, 25 मई बृहस्पतिवार। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए आज कई प्रकार के रास्ते खोलेगा। पढ़ाई में कुछ शुभता है। व्यापार के लिए थोड़ा सा टफ समय चलेगा। बिजनेस की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा बहुत उठापटक दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर वालों को सोच समझकर निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें, लेकिन लव लाइफ में मामला आपके हाथ से बाहर जा सकता है।
आज का दिन कर्क राशि वालों को विवाह की चर्चा टालने में भलाई है। चंचलता पर अंकुश रखिएगा। स्वास्थ्य के मामले में दांतों की तकलीफ, डाइजेशन की समस्या हो सकती है। कर्क राशि गुरु पुष्य अमृत योग के लिए आज विशेष उपाय क्या रहेगा? श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः का जाप करते हुए पीपल की तीन परिक्रमा कर लेना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, गुस्से पर काबू रखें, पढ़ाई में प्रभाव पड़ रहा है, शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज बड़ा फैसला देगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल अच्छा है। सिंह राशि वालों के लिए लव लाइफ में आज विवाह की चर्चा टालने में भलाई होगी। कुछ पुरानी समस्याएं आपको परेशान करेंगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन की समस्या और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज सिंह राशि वालों को? गुरु पुष्य अमृत योग है आज। पीपल के पत्ते पर अपनी समस्या लिखें और शिवलिंग पर अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। कन्या राशि, मानसिक शांति मिल रही है भैया, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा की स्थिति को सुधारने में आप कामयाब होंगे। व्यापार में कुछ टफ सिचुएशन है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए अनुकूलता रहेगी, प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा फैसला होगा। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में कामयाब होंगे, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, सोच समझकर फैसला करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। कन्या राशि वालों को प्रयोग क्या करना चाहिए गुरु पुष्य अमृत योग के लिए? नाभि पर तीन बार हल्दी से तिलक करते हुए ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः का जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत बावन। बात तुला राशि की करें, लेकिन बता दें आपको कि आज गुरु पुष्य अमृत योग है शाम पाँच बजकर अट्ठावन मिनट तक। तब तक आप सबके लिए वैदिक वशीकरण अनुष्ठान का आरंभ किया गया है। आज भी भाग ले सकते हैं आप, समय गंवाइए मत। अगर अब तक आपने भाग नहीं लिया है तो कार्यालय के नंबर पर आप व्हाट्सएप करके भाग लेने का प्रयास करें। आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा करते हैं आज के तुला राशि की।
शिक्षा के लिए आज कुछ बड़ा करने की चाहत को पूरी करेंगे। पढ़ाई बहुत अच्छी है। रुके कार्य गतिमान हो रहे हैं। व्यापार में कुछ समस्याएं आ रही हैं। बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। बिजनेस को संवारने का प्रयास करिए आप। प्राइवेट सेक्टर अनुकूलता दिखाएगा। चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को बेहतर करने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है। पत्नी का सानिध्य प्राप्त हो रहा है। तुला वालों के लिए कुछ रुके कार्य गतिमान हो रहे हैं। संतान को लेकर के कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। आज लव लाइफ में नए प्रपोजल को टालने में भलाई है। विवाह की चर्चा को टाल दीजिएगा। विवादों से बचने का प्रयास करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज कमर दर्द की शिकायत, हड्डियों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? प्रयोग के तौर पर गुरु पुष्य अमृत योग के लिए तुला राशि वालों को किसी जरूरतमंद को आज अपने हाथों से कुछ देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत बावन। वृश्चिक राशि, दिन का पूरा दिन आपके लिए बेहतर है। हर कदम पर परिणाम अच्छा आएगा। शिक्षा बहुत अच्छी है, अवसर मिलेंगे। व्यापार बड़े फैसले कारगर सिद्ध होंगे। शुभता बनी हुई है। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा तनाव देगा। अचानक कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में शुभता बनी हुई है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहने की आवश्यकता है। कुछ मुश्किलें आ सकती थी। दोपहर के बाद विवादों से बचने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज का दिन शुभ करने के लिए गुरु पुष्य अमृत योग के लिए गुलाब जल और हल्दी मिक्स करके दाहिने हथेली पर लें और ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः का जाप करते हुए पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचास। धनुराशि, मानसिक शांति मिलेगी आज, पढ़ाई में सुधार आएगा। अब्रॉड आदि जाकर के शिक्षा के निमित्त दिन बहुत उत्तम रहेगा। व्यापार बहुत अच्छा है, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ उलझन पैदा कर रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र में अनुकूलता बनी हुई है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए आज बड़े फैसले देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का सानिध्य प्राप्त हो रहा है।
लव लाइफ की स्थिति को सुधारने में आपको मेहनत करना पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख, कमर दर्द और पेट की समस्या हो सकती है। धनु राशि वाले आज गुरु पुष्य अमृत योग में क्या विशेष उपाय करें? हल्दी और चीनी मिलाकर पानी में मिला लीजिए और पीपल के नीचे ले जाकर के अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, मानसिक शांति है आज, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में हर कदम पर शुभता बनी हुई है। व्यापार के लिए अवसर अच्छे मिलेंगे, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ आपके लिए उलझन पैदा करेगा। आज नौकरी में तनाव आ सकती है। अचानक कुछ मुश्किलें आ रही हैं जिस पर आपको अंकुश लगाने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बड़ा फैसला देगा, कदम कदम पर आपको शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। मकर राशि वालों के लिए लव लाइफ में मामला कुछ आपके हाथ से बाहर जा रहा है जिस पर आपको कंट्रोल करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज सांस लेने में दिक्कत और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? गुरु पुष्य अमृत योग है, गुड़ और हल्दी मिला करके गौ माता को देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत बावन। कुंभ राशि, दिनांक 25 मई, दिन गुरुवार। पढ़ने में मन कम लग रहा है। आज कुछ पुरानी बातें अचानक से कोई मित्र सामने लाएगा। व्यापार अच्छा है, कहीं किसी तरह की दिक्कत नहीं है। बिजनेस एक फ्लो में बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ आज भारी संदेश दे रहा है जिस पर आपको सोच समझकर निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति थोड़ी बहुत डामाडोल है, पति पत्नी के बीच तनाव बढ़ सकता है। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द की शिकायत और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? गुरु पुष्य अमृत योग कुंभ राशि वाले आज ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः का जाप करते हुए अपने ऊपर हल्दी मिश्रित जल का छिड़काव कर लें। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचास। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी है, शिक्षा में हर कदम पर शुभता है।
अवसर अच्छे मिल रहे हैं, कदम दर कदम इसका लाभ भी मिलेगा। व्यापार के लिए थोड़ा मेहनत बढ़ाना पड़ेगा। आज बिजनेस में रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर कुछ अच्छी खबरें दे रहा है। आज नौकरी में बने हुए हैं। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा कर रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत सुधर नहीं रही है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। लव लाइफ में मामला आपके हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो किडनी की समस्या, शुगर आपका बढ़ सकता है, यूरिन इन्फेक्शंस भी संभावित है। उपाय क्या करना है? गुरु पुष्य अमृत योग मीन राशि वालों को काले तिल और हल्दी मिलाकर के गौ माता को देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत 60। राशियों का हाल समझ लिया है तो अब आगे बढ़ाएंगे आज का स्पेशल हस्तरेखा और आप। लेकिन आपको एक बार पुनः याद दिला देते हैं कि आज गुरु पुष्य अमृत योग है, आज वैदिक वशीकरण अनुष्ठान हो रहा है हमारे कार्यालय में, तो आप उसमें हिस्सा ले सकते हैं वैदिक वशीकरण अनुष्ठान में, और अपने अपनों के लिए रजिस्ट्रेशन करवाकर उनके शुभत्व को प्राप्त करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। क्या रहेगा स्पेशली प्रयास करने में आपको, बस आप डिटेल भेजिए और डिटेल भेज करके अपना काम बना लीजिए। आइए अब बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का हस्तरेखा और आप। आज के भाग्यशाली दर्शक हैं जिनके हस्तरेखा का डिटेल सेलेक्ट हुआ है, दिव्यांश सिंह, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश से। दिव्यांश, बहुत सारी शुभकामनाएं। बिल्कुल हीरो स्टाइल में इन्होंने फोटो भेजा है, आप लोग भी देख रहे हैं, पूरा पॉकेट में हाथ डाल करके एकदम अक्षय कुमार टाइप से, और बहुत खुशी की बात है। क्वेश्चन है कि गुरुजी क्या मेरा गवर्नमेंट जॉब लगेगा, और अगर लगेगा तो कब तक लगेगा? दाहिने हाथ की लकीरों के आधार पर दिव्यांश बताया जा सकता है आपकी कुंडली में आपकी शीर्ष रेखा टूटी हुई है, और शीर्ष रेखा का टूटना बहुत अशुभ होता है, कहीं से भी शुभ नहीं होता है। आप जितनी जल्दी हो सके आप एक बार व्यक्तिगत तौर पर कुंडली दिखा लीजिए, व्यक्तिगत तौर पर बात कर लीजिए, क्योंकि मैटर गड़बड़ हो सकता है। हेड इंजरी की संभावना बेटा बन रहा है। शीर्ष रेखा चंद्र क्षेत्र पर कुछ न कुछ गड़बड़ कर रहा है, यह एक अशुभ योग होता है। रही बात सरकारी नौकरी की, तो इसकी संभावना प्रबल है। आप प्रयास तेज करिएगा और साथ ही साथ जब आप प्रयास करें तो अपने साथ सरस्वती औरा कवच जरूर रख लीजिएगा।
इसके अलावा उपाय के तौर पर गौमूत्र का सेवन और गौ माता की सेवा जितना हो सके आप करिए दिव्यांश। सूर्य रेखा आपकी बिल्कुल दो शाखाओं में है, जो कि राजपत्रित अधिकारी तक की यात्रा को, सफर को पूर्ण करती है। ये आपके लिए बहुत शुभ संदेश है। हृदय रेखा थोड़ा सा चंचलता देती है, मन पर हमारे नियंत्रण नहीं रहता है, तो इसको भी आप कंसीडर करिएगा। हमारी शुभकामनाएं आपके लिए दिव्यांश। तो चलें फिर, आप उम्मीद करते हैं कि डिटेल्स से संतुष्ट हुए होंगे। बाकी दर्शक भी हमारे अगर हस्तरेखा और आप में भाग लेना चाहते हैं तो अपने दोनों हाथों की डिटेल्स, नाम, उम्र और अपना एक प्रश्न और अपनी दो फोटो, एक हाफ और एक फुल, जिसमें पांव तक दिखाई दे, जितनी जल्दी हो सके हमारे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करते हैं। बहुत आभार आप लोग का। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का स्पेशल सक्सेस की। गुरु पुष्य अमृत योग स्पेशल सक्सेस की दाई बाईं हथेली पर हल्दी रखना है। दाहिने हाथ की इंडेक्स फिंगर से हल्दी को चलाते हुए ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः, ओम बृहस् ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः, ये ग्यारह बार जाप करना है। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं। इसके बाद हल्दी को तुलसी के नीचे डाल दीजिए। अब बात कर लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, ग अक्षर वृषभ, म मिथुन, च अक्षर कर्क, सा सिंह, ख अक्षर कन्या, पा तुला, ल अक्षर वृश्चिक, म धनु, य अक्षर मकर, ल कुंभ, ज अक्षर मीन, भ। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं जो सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखने होते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का आयुष्मान भवः। दिनांक 25 मई को पैदा हुए लोगों के लिए आयुष्मान भवः में आज का महा उपाय है। पहले तो आपको शुभकामनाएं, जन्मदिन मुबारक हो। आज का प्रयोग रहेगा किसी तीन लोगों को भोजन कराकर शिवालय में एक बरगद का पौधा लगा दीजिए और दो लोगों की शिक्षा में मदद करिए। जिसका आज मैरिज एनिवर्सरी है, चार लोगों को कुछ खाना खिलाकर अपने हाथों से भोजन करा के दो कन्याओं की शादी में मदद कर दें और एक माला गायत्री मंत्र का जाप पति पत्नी मिलकर करें और फिर हवन करें, लाभ निश्चित है। बहुत आभार आप लोग का, प्यार बनाए रखिएगा। आज के इस खास अंक में इतना ही। एक बार फिर बता देते हैं कि आज और कल दो दिन आप हमसे अभी कोटा राजस्थान में मिल सकते हैं। कोटा में मिलने के लिए समय सुनिश्चित करें। कार्यालय के दिए गए नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, हमें अनुमति दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखें, मोहब्बत बनाए रखें और हाँ, हर रोज दोपहर दो से तीन लाइव जरूर जुड़ा करिए। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।